स्ट्रेसफुल जॉब्स खतरनाक हो सकती हैं। ज़्यादा फ़िक्र करना आपकी सेहत के लिए बुरा है। हर इंसान फ़िक्र करता है, जबकि हम में से कुछ ही लोग इस बात का एहसास करते हैं कि ये कितना खतरनाक है। ज़्यादा फ़िक्र करना आपको बीमार बना सकता है। प्लेटो जानते थे कि दिमाग और जिस्म आपस में जुड़े हुए हैं, बल्कि फिजिशियन मेयो ब्रदर्स ने बताया कि हॉस्पिटल की आधी बेड्स ऐसे लोगों से भरी हैं जो फ्रस्ट्रेशन, घबराहट, फ़िक्र और मायूसी से जूझ रहे हैं। ऑर्थराइटिस फ़िक्र की वजह से होने वाली बीमारी है, बल्कि ऑर्थराइटिस होने की सबसे बड़ी वजह फ़िक्र से रिलेटेड है। अनस्टेबल मैरिज और फाइनेंशियल प्रॉब्लम। बहुत से मेडिकल केसेस से पता चलता है कि ये पागलपन और डायबिटीज़ को भी बढ़ा सकते हैं। हमारे चारों तरफ़ फ़िक्र करने की कोई ना कोई वजह मौजूद है, खासतौर पर वर्क प्लेस में। हाई प्रेशर जॉब्स ज़्यादातर फ़िक्र देती हैं और ज़ाहिर है, शांत और स्टेबल जॉब्स के मुकाबले एम्प्लॉयज़ के बीमार पड़ने के चांसेस ज़्यादा हैं। हाई प्रेशर जॉब्स से होने वाला स्ट्रेस दिल की बीमारी भी बन सकता है। एक स्टडी के मुताबिक एक तिहाई बिज़नेस एग्जीक्यूटिव दिल की बीमारी, पेट के अल्सर और हाई ब्लड प्रेशर से जूझ रहे हैं। दूसरी स्टडी से पता चलता है कि किसान के मुकाबले 20 गुना डॉक्टर की मौत हार्ट फेल की वजह से होती है। इसका मतलब अगर आप स्ट्रेसफुल जॉब में हैं तो ज़रूरी है कि इससे निकलने का कोई रास्ता ढूंढा जाए, नहीं तो आप अल्सर जैसी सीरियस बीमारियों का शिकार हो सकते हैं। कंफ्यूजन से फ़िक्र होती है। फ़िक्र के सोर्सेज के बारे में जानिए और इस प्रॉब्लम को सॉल्व कीजिए। आप कैसा फील करेंगे जब कोई संडे की इवनिंग में कहे कि मंडे की सुबह आपको टॉर्चर चैम्बर में फेंक दिया जाएगा? क्या आप टेंशन में आ जाएँगे? यकीनन। लेकिन फ़िक्र से डील करने के रास्ते हैं। कोलंबिया कॉलेज के डीन हर्बर्ट ई हॉकर्स का कहना है कि कंफ्यूजन फ़िक्र की सबसे बड़ी वजह है। उनका मानना है कि बहुत कम लोग फिक्रमंद होने पर अपनी सिचुएशन को एनालाइज करने की कोशिश करते हैं। उन्होंने हर तरह की फ़िक्र से निजात पाने के लिए थ्री स्टेप एनालिसिस को दुनिया के सामने रखा। कुछ ऐसा ही गैलन लिचफील्ड ने 1942 में किया जब वो जापान ऑक्यूपाइड शंघाई में फंस गए थे। उन्हें खबर मिली कि जापानी एडमिरल ने वो सामान खोज निकाला है जो उन्होंने जापानियों से छुपा कर रखा था। सजा के तौर पर उन्हें मंडे को जापानी पुलिस के खुफिया टॉर्चर चैम्बर में फेंक दिया जाना था। लिचफील्ड को ये खबर संडे को मिली और वो सोचने लगे कि इस बारे में क्या किया जाए। उनका थ्री स्टेप सॉल्यूशन कुछ इस तरह था। पहला, फ़िक्र की वजह को जानना। लिचफील्ड ने एक टाइपराइटर उठाया और उसमें अपनी फ़िक्र की वजह लिख दी। जान निकल जाने तक टॉर्चर किए जाने की फ़िक्र।
दूसरा, उन वजहों को एनालाइज किया। लिचफील्ड ने लिखा कि वो इस बारे में क्या कर सकते हैं और अपने सारे ऑप्शन लिख दिए, जैसे भाग जाना, सफ़ाई देना या ऐसा दिखाना कि कुछ हुआ ही नहीं। तीसरा, फ़िक्र से निपटने के लिए कौन सा रास्ता चुनना है, इसका फैसला लीजिए और करिए। लिचफील्ड ने डिसाइड किया कि वो काम पर ऐसे जाएँगे जैसे कुछ हुआ ही नहीं था। दूसरे दिन तक जापानियन एडमिरल शांत हो चुके थे और उन्होंने लिचफील्ड को सिर्फ़ डांटा। आप समझ सकते हैं कि कभी कभी फ़िक्र को अच्छे से एनालाइज करना आपकी ज़िंदगी बचा सकता है। एक बार आपने अपनी फ़िक्र से निपटने का रास्ता चुन लिया तो उस पर अमल कीजिए और पीछे मुड़कर मत देखिए। क्या आपने अपनी ज़िंदगी में ऐसा कोई फैसला लिया है जिसके बाद आप लगातार उसी के बारे में सोचते रहे हों? ये लोगों की आम आदत है। हम हमेशा ये सोचते हैं कि क्या हमने सही काम किया है या अभी भी रास्ता बदलने का वक्त हमारे पास है। हालाँकि ये आदत आम है, लेकिन ये तब बहुत खतरनाक हो सकती है जब आप अपनी फ़िक्र को दूर करने के तरीके खोजने की कोशिश कर रहे हों। जब आप चिंता करने की आदत से निपटने के तरीकों के बारे में सोच रहे होते हैं तो फिक्रों की वजहों के एनालिसिस से शुरू कीजिए। लेकिन जब एक बार आपने एनालिसिस कर लिया और किस रास्ते पर चलना है इसका फैसला भी कर लिया, तो दोबारा उस फैसले को एनालाइज करने की ज़रूरत नहीं है। याद रखिए, जब आपने कोई फैसला कर लिया तो उस पर अमल करिए और इसे लेकर घबराने की ज़रूरत नहीं है। हेजिटेट मत होइए, अपने फैसले पर दोबारा सोचने के लिए मत रुकिए। फैसले को लेकर जरा सा डाउट, फ़िक्र करने की आदत से उभरने के लिए की गई एनालिसिस और काम को बर्बाद कर सकता है। एक बार आपने किसी काम का रास्ता चुन लिया है तो दोबारा सोचे बिना उसी पर चलते रहिए, नहीं तो आप अपने आप को वहीं पाएँगे जहाँ से आपने शुरुआत की थी। आज में ज़िंदगी गुजारिए, बीते हुए कल और आने वाले कल की फ़िक्र में मत रहिए। क्या आपने कभी बीते हुए कल या आने वाले कल की फ़िक्र में पूरी रात करवटें बदलकर गुजारी है? अगर हाँ, तो ऐसा करने वाले आप अकेले नहीं हैं। बहुत सारे लोग ऐसा करते हैं, लेकिन कब तक? पास्ट या फ्यूचर की फ़िक्र करना बेकार है। लेखक स्टीफन लेकॉक ने इस आदत को उस बच्चे के जैसा बताया है जो जब मैं बड़ा लड़का हो जाऊँगा की रट लगाए रहता है, और जब वो थोड़ा सा बड़ा हो जाता है तो वो कहता है जब मैं बड़ा हो जाऊँगा, और जब वो बड़ा हो जाता है तो वो कहता है जब मैं मैरिड हो जाऊँगा, और मैरिड हो जाने के बाद वो कहता है कि जब मैं रिटायर हो जाऊँगा। लेकिन रिटायर होने के बाद जब वो पीछे मुड़कर देखता है कि वो कितनी दूर आ चुका है तो उसे एहसास होता है कि उसने सब कुछ खो दिया है और अब बहुत देर हो चुकी है। इसीलिए एक सैड लाइफ से बचने के लिए आपको प्रेजेंट में जीना चाहिए। जैसे शिप में अलग अलग वाटर टाइप कंपार्टमेंट होते हैं, वैसे ही प्रेजेंट पर ध्यान रखने के लिए आपको डे टाइट कंपार्टमेंट की ज़रूरत है। पास्ट की फ़िक्र और फ्यूचर की अटकलों से अपने आप को बचाइए। रूल बहुत सिंपल है, जो पास्ट में हुआ या फ्यूचर में होने वाला है वो प्रेजेंट में नहीं होना चाहिए।
यकीनन आप फ्यूचर के लिए प्लानिंग कर सकते हैं और करनी भी चाहिए, लेकिन उसके लिए फ़िक्र करने की बहुत कम ही ज़रूरत होती है। फ्यूचर के लिए बेस्ट प्रिपरेशन यही है कि आप अपने प्रेजेंट में अपना बेस्ट परफॉर्म करें। जिसने इस सलाह का सबसे बेहतर इस्तेमाल किया, वो एक विधवा है जो गम और अकेलेपन की वजह से सुसाइड करना चाहती थी। एक दिन आर्टिकल पढ़ते हुए उसकी नज़र एक कोट पर गई। Every day is a new life to a wise man. वो इस लाइन से इतना इंस्पायर हुई कि हर रोज इन्हें रिपीट करने लगी और आखिरकार उसने कामयाबी और खुशियाँ हासिल कर ली। बीता हुआ कल मर चुका है और आने वाला कल पैदा ही नहीं हुआ है, इसीलिए इनकी फ़िक्र ना करें। इसके बजाय आप सिर्फ़ अपने प्रेजेंट पर फोकस करें। जब भी आप परेशानी का सामना कर रहे हों, सबसे खराब सिचुएशन के बारे में सोचें और वहाँ से सुधार करने की कोशिश करें। जब अर्ल पी हैनी नाम के एक शख्स से कहा गया कि उसे गैस्ट्रिक अल्सर है, नज़रिया साफ़ था। डॉक्टर ने उसे आराम करने और खाने पर ध्यान देने के लिए कहा, लेकिन पॉसिबिलिटी जताई कि वो जल्दी ही अपनी ज़िंदगी से हाथ धो बैठेगा। हैनी ने इस पर ओवर रिएक्ट करने की बजाय अपनी किस्मत का लिखा माना। ये सिंपल आइडिया फ़िक्र करना छोड़ने के लिए मैजिकल थ्री स्टेप अप्रोच का बेस है। अगर आप किसी चीज़ को लेकर टेंशन में हैं तो सोचिए कि सबसे बुरा क्या हो सकता है। सबसे खराब सिचुएशन समझने की कोशिश कीजिए, क्या आप अपनी जॉब खो देंगे, जेल में जाना पड़ेगा या फिर मार दिए जाएँगे? हैनी के लिए ये धीरे से उसकी तरफ़ आ रही मौत थी। फिर सबसे खराब हालात को एक्सेप्ट कर लीजिए। कुछ लम्हों के लिए मान लीजिए कि यही होने वाला है। हो सकता है ये उतना बुरा भी ना हो और आप इस सिचुएशन से आसानी से बाहर निकल पाए। अगर आपकी जॉब चली जाती है तो आप कोई दूसरी जॉब ढूंढ ही लेंगे। एक बार जब आप सबसे बुरे हालात के बारे में सोचकर उन्हें एक्सेप्ट कर लेते हैं तो आप टेंस्ड न होकर काम फील करते हैं। हैनी के लिए सबसे बुरे हालात को एक्सेप्ट करना खौफनाक था। हैनी ने न सिर्फ़ एक्सेप्ट किया बल्कि इसके लिए प्रिपरेशन भी की। उसने अपनी बॉडी का कॉस्केट भी खरीदा ताकि उसकी बॉडी उसके फैमिली प्लॉट नेब्रास्का भेजी जा सके। आखिर में उन सबसे खराब हालात को सुधारने की पूरी कोशिश करिए। हैनी ने डिसाइड किया कि अगर उसे मरना ही है तो वो इस वक्त का अच्छा इस्तेमाल करेगा। डॉक्टर्स के मना करने के बावजूद उसने दुनिया घूमने का फैसला किया। उसने कॉकटेल्स पी तरह तरह के खाने खाए, मॉनसून और टाइफून का उसकी सेहत पर कोई असर नहीं हुआ। हैनी ने गाने गाए, ढेर सारे दोस्त बनाए और जब तक वो घर लौटा, वो अल्सर के बारे में सब कुछ भूल चुका था और उसने कॉस्केट को भी वापस भेज दिया। उसके बाद वो कभी बीमार नहीं पड़ा।
अफसोस करने में एनर्जी वेस्ट मत कीजिए। अपने लिए लिमिट सेट कीजिए, जिसके बाद आप लोगों के बारे में नहीं सोचेंगे। जब भी कुछ बुरा होता है तो हम में से ज़्यादातर लोग उस बारे में लगातार सोचते हैं और बिना वजह चिल्लाते हैं, जबकि ऐसे हालात में लोगों से दूर जाकर सब कुछ ठीक हो सकता है। घबराना बेकार है। ऐसा करके हम अपनी खुशियों को दाव पर लगा रहे होते हैं। ऐसी किसी भी अनहोनी पर अफसोस करने से हम कैसे बच सकते हैं? इसका एक हैरत अंगेज सॉल्यूशन जाने माने स्टॉक ट्रेडर की बताई गई स्ट्रेटेजी स्टॉप लॉस ऑर्डर में है। स्टॉप लॉस ऑर्डर का मतलब है शेयर एक खास कीमत पर खरीदे जाते हैं। कुछ वक्त तक उसकी कीमत में डेवलपमेंट ऑब्जर्व की जाती है। अगर शेयर की कीमत गिर जाती है, जैसे कि खरीदी हुई कीमत से 10 परसेंट कम हो जाती है, तो उसे फौरन बेच दिया जाता है। ये तरीका ज्यादा नुकसान होने से बचाता है, इसीलिए इसे स्टॉप लॉस कहते हैं। स्टॉप लॉस स्ट्रेटेजी का सबसे ज्यादा फायदा उठाने वालों में सबसे बड़ा नाम रशिया के एक जाने माने लिटरेरी लियो टॉलस्टॉय का है। टॉलस्टॉय एक नाकाम शादी का हिस्सा थे, जहां पिछले पचास सालों से दोनों ही एक दूसरे को कसूरवार ठहरा रहे थे। उन्होंने अपनी जिंदगी के इन बुरे हालात को इनफ क्यों नहीं कहा? वो बड़ी आसानी से उस तकलीफ से निकल सकते थे जिसे वो सालों से सह रहे थे। स्टॉप लॉस ऑर्डर ग्रजेस पर भी अप्लाई किया जा सकता है। किसी से नाराज होने में अपना टाइम और एनर्जी वेस्ट करना समझदारी नहीं है। अब्राहम लिंकन का कहना था कि झगड़े से किसी का फायदा नहीं होता है, और लिंकन ने उन सभी लोगों को माफ कर दिया जिन्होंने उन्हें तकलीफ पहुंचाई थी। इसीलिए आज से ही उन सभी चीजों पर स्टॉप लॉस ऑर्डर लगा दीजिए जो आपको तकलीफ और स्ट्रेस देते हैं। लाइफ की पॉजिटिविटी पर फोकस करके खुश रहने की कोशिश कीजिए। ज्यादातर लोग कहते हैं कि हमारी सोच एक्शन पर हमारे इमोशन का असर होता है, लेकिन जैसा साइकोलॉजिस्ट विलियम जेम्स ने कहा कि इमोशन और एक्शन आपस में जुड़े हुए हैं। इसका मतलब है कि हम अपनी इमोशन को डायरेक्टली इन्फ्लुएंस नहीं कर सकते हैं, लेकिन इसे डायरेक्टली अपनी सोच और एक्शन के जरिए इन्फ्लुएंस कर सकते हैं। खुद को खुश रखने का एक तरीका आपको अपने आप को खुश दिखाना है। अगर आप उदास और कमजोर महसूस कर रहे हैं तो एक बड़ी सी स्माइल कीजिए, सीटी बजाइए। जब आप खुश और एनर्जेटिक एक्ट करेंगे तो उदास रहना नामुमकिन हो जाएगा। लेकिन आपको बिना वजह के खुश रहने की एक्टिंग करने की जरूरत नहीं है। खुश रहने का दूसरा तरीका ये है कि आप पॉजिटिव सोचें। रोमन एम्पायर पर राज करने वाले फिलोसोफर मार्क ऑरेलियस ने कहा कि हमारी जिंदगी को हमारी सोच बनाती है। अगर आप अच्छा सोचते हैं और आप खुश महसूस करते हैं, इसीलिए नेगेटिव चीजों पर ध्यान देने की बजाय सिर्फ पॉजिटिव पर फोकस कीजिए।
उस औरत के बारे में सोचिए जिसे मोजावे डेजर्ट जाना पड़ा, क्योंकि उसके हस्बैंड की आर्मी ट्रेनिंग वही होनी थी। शुरुआत में उसे ये जगह बिल्कुल पसंद नहीं थी, वहाँ बेहद गर्मी थी। आसपास इंग्लिश ना बोलने वाले मैक्सिकन और हिंदुस्तानी ही थे और लगभग हर चीज में बालू होता था। <laughs> लेकिन उसके फादर ने पॉजिटिव पर फोकस करने के लिए कहा और उसने वैसा ही किया। धीरे धीरे उसे वो रेगिस्तान पसंद आने लगा। जोशुआ पेड़, सनसेट और वहाँ के लोग सब अच्छे लगने लगे। अगली बार जब आप उदास हों तो अपने आप को खुश करने की कोशिश करें। हो सकता है कि आप कामयाब हो जाएं और अगर नहीं हुए तो कम से कम आप नेगेटिव चीजों के बारे में नहीं सोचेंगे। शुक्रिया की उम्मीद मत रखिए, अपनी खुशी के लिए दूसरों की मदद कीजिए। आखिरी बार आपने किसी की मदद कब की थी? क्या वो शुक्रगुजार थे? और अगर नहीं थे तो क्या आपको इस बात से चिढ़ हुई? जब भी हम कोई दरिया दिली का काम करते हैं तो हम सामने वाले की आंख में अपने लिए ग्रेटिट्यूड देखना चाहते हैं, लेकिन ऐसी उम्मीद रखना आपको मायूस करेगा। लोग एहसान फरामोश हो जाते हैं। ये ह्यूमन नेचर है, आप इसे बदल नहीं सकते। रोमन एम्परर मार्क्स ये बहुत अच्छे तरीके से जानते थे। उन्होंने एक दिन अपनी डायरी में लिखा कि वो सेल्फिश, घमंडी और एहसान फरामोश लोगों से मिलेंगे, लेकिन उन्हें हैरत नहीं होगी क्योंकि ऐसे लोगों के बिना दुनिया की इमेजिनेशन नहीं की जा सकती। एक और शख्स जो लोगों की सेल्फिशनेस के बारे में अच्छी तरीके से जानता था वो लॉयर सैमुअल लिबोविट्स थे। अपने पूरे करियर में लिबोविट्स ने अठहत्तर लोगों को इलेक्ट्रिक चेयर की सजा से बचाया था, लेकिन कितनों ने उनका शुक्रिया अदा किया? किसी ने नहीं। जब आप लोगों के साथ अच्छा करते हैं तो उनसे ग्रेटिट्यूड की उम्मीद मत रखिए, बल्कि खुद खुश होने की कोशिश करिए। इससे आपको काफी अच्छा लगेगा, भले ही दूसरा आपको अप्रिशिएट ना करे। आखिर में ये याद रखिए कि ग्रेटिट्यूड सिखाया जाना चाहिए। इसका मतलब अगर आपके बच्चे शुक्रगुजार नहीं हैं तो ये गलत है। उन्हें मिल रही चीजों के लिए शुक्रगुजार होना सिखाइए। दूसरों से नफरत या उनकी नकल ना करें। आप जैसे हैं वैसे रहें। कॉन्ग्रेचुलेशंस, आप अलग हैं, आपके जैसा कोई नहीं है और ना ही कभी इस दुनिया में कोई होगा। आपके जीन्स पूरी तरीके से अलग हैं। यहाँ तक कि अगर आपके और किसी और के पेरेंट्स एक हों तब भी किसी के आपके जैसे होने की पॉसिबिलिटी तीन लाख बिलियन में एक है। इसके बावजूद हम में से बहुत सारे लोग किसी और की तरह बनने की ख्वाहिश रखते हैं। पता नहीं क्यों हमें लगता है कि दूसरे की जिंदगी ज्यादा खुशनुमा है, लेकिन इस तरह जीना बेकार है। इससे बहुत अच्छा है कि आप अपनी अलग पहचान को पसंद करें और आप जैसे हैं, जो भी हैं, उसमें कंफर्टेबल रहने की कोशिश करें।
असल में किसी और की तरह बनने की ख्वाहिश में बड़ा रिस्क है। अगर आप अपने आप को और अपनी खासियत को एक्सेप्ट नहीं करते तो आप बहुत सारी साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम को ट्रिगर कर सकते हैं। उससे ज़्यादा अनलकी कोई और नहीं है जो किसी और की तरह बनने की ख्वाहिश रखता है। न सिर्फ़ ये ख्वाहिशें आपको बर्बादी की तरफ़ ले जाती हैं, बल्कि ये पॉसिबल पोटेंशियल का वेस्टेज भी हैं। साइकोलॉजिस्ट विलियम जेम्स का कहना है कि जो लोग अपनी रियल आइडेंटिटी नहीं ढूंढ पाते, वो अपनी ज़िंदगी में सिर्फ़ 10 परसेंट पोटेंशियल का ही इस्तेमाल करते हैं। इसमें ये पता होगा कि हमें अपनी एनर्जी का एक आइटम किसी और की तरह बनाने की कोशिश में वेस्ट नहीं करना चाहिए। एडिथ अल्रेड इस वैल्यूएबल लेसन को समझ गई थी। बचपन के ट्रॉमा की वजह से अल्रेड बहुत नर्वस और कंफ्यूज थी। उसके साथ ऐसा इसीलिए हुआ क्योंकि उसे लगता था कि उनके मुकाबले उनके हस्बैंड की फैमिली ज़्यादा कॉन्फिडेंट है। वो अपने आप को एक फेलियर सा महसूस करने लगी थी और वक्त गुजरने के साथ सुसाइड का सोचने लगी। किस चीज़ ने उसकी मदद की? एक दिन उसकी मदर इन लॉ ने बताया कि वो अपने बच्चों को रियल रहना सिखाती है। चाहे कुछ भी हो, इस बात से इंस्पायर अल्रेड सोचने लगी कि असल में वो कौन है, न कि जो ख्वाहिश वो दूसरों की तरह बनने की रखती थी। अब वो इतनी खुश है जितनी वो कभी नहीं रही। लोग उससे ही क्रिटिसाइज करते हैं जिससे वो नफरत करते हैं। अपने खिलाफ किए गए क्रिटिसिज्म को तारीफ़ समझें। क्या आपने कभी सोचा है कि पॉलिटिशियन और सेलिब्रिटीज को पब्लिक इतना क्रिटिसाइज क्यों करती है? इसकी वजह सिंपल है। लोग उसे नीचा दिखाने में सेटिस्फेक्शन फील करते हैं जो उनसे ज़्यादा कामयाब है। क्यों? जिनसे हम नफरत करते हैं, उनके महत्व को कम करने की कोशिश करना नॉर्मल ह्यूमन टेंडेंसी है। हम ऐसा इसीलिए करते हैं क्योंकि कंपैरिजन करके हमें इम्पोर्टेंट फील होना होता है। इस ह्यूमन टेंडेंसी का एक्सट्रीम एग्ज़ाम्पल वो लेटर है जो एक हेटफुल औरत ने ऑथर को भेजा था। आखिर वो किसे टारगेट करना चाहती थी? सॉल्वेशन आर्मी के फाउंडर विलियम बूथ को, जिन पर उसने धोखेबाज होने का इल्ज़ाम भी लगाया था। ज़ाहिर है, एक पब्लिक फिगर की इमेज बर्बाद करके वो अपने ईगो को सेटिस्फाई करना चाहती थी। लोगों को उन्हें क्रिटिसाइज करने की आदत होती है जिन्हें वो पसंद करते हैं या जिनसे वो नफरत करते हैं। इसीलिए ऐसे क्रिटिसिज्म को बेइज्जती नहीं, तारीफ़ समझिए। जैसा कि इंग्लिश में कहावत है no one kicked a dead dog इसे कुछ इस तरह समझ सकते हैं कि अगर आपको कोई क्रिटिसाइज कर रहा है तो समझ जाइए कि आप अपनी ज़िंदगी में कुछ ध्यान देने के लायक अचीव कर रहे हैं। अगर आप ऐसा ही सोचना जारी रखें तो आपको एहसास होगा कि जितना ज़्यादा आपको क्रिटिसाइज किया जाता है, आप उतने ही इम्पोर्टेंट और इन्फ्लुएंशियल हैं। तो अगली बार जब आपको क्रिटिसाइज किया जाए तो बुरा मत मानिए, इसे तारीफ़ समझिए।
थकान महसूस होने से पहले आराम करना सीखिए। क्या आपने कभी नोटिस किया है कि एक थकान भरा दिन गुजारने के बाद आप लंच टाइम से ज़्यादा लेजी हो जाते हैं? ज़्यादातर लोग यही सोचते हैं कि कामयाब लोग ऑफ़िस में एकदम थक जाने तक काम करते हैं। ऐसा सोचने वाले गलत हो सकते हैं। सिर्फ़ मेंटल वर्क आपको टायर्ड नहीं कर सकता। साइंटिस्ट का मानना है कि लगातार 12 घंटे मेंटल वर्क करने के बाद भी हमारा दिमाग नहीं थकता। तो इस थकावट की वजह क्या है? साइकेट्रिस्ट का कहना है कि थकान के पीछे की सबसे बड़ी वजह हमारे इमोशंस हैं। ऐसा मज़ा, एंटरटेनमेंट जैसे पॉजिटिव इमोशंस की वजह से नहीं, बल्कि बोरियत, घबराहट और तारीफ़ ना किए जाना जैसे नेगेटिव इमोशंस की वजह से होता है। लेकिन साइकेट्रिस्ट ने पाया कि ये दूसरे तरीके से भी काम करता है। थकान से ज़्यादा फ़िक्र और नेगेटिव इमोशन पैदा होते हैं। इसीलिए ये क्लियर रखिए कि थकान महसूस करने से पहले आपको आराम करना चाहिए, नहीं तो फ़िक्र और थकान आप पर हावी हो जाएँगे। जब आप रिलैक्स्ड होते हैं तो कोई फ़िक्र नहीं होती और रेगुलर आराम इफेक्टिवली काम करने में आपकी मदद करता है। बेथलेहम स्टील में काम करने वाले फेडरिक टेलर के बारे में सोचिए, जहाँ उसका टारगेट वर्कर से काम में तेज़ी से स्टील लोड करवाना था। आपको क्या लगता है कि फेडरिक ने अपना टारगेट अचीव करने के लिए क्या किया होगा? उसने अपने वर्कर्स को दूसरे वर्कर्स से ज़्यादा रेस्ट करने के लिए कहा, एक घंटे में छत्तीस मिनट। असल में इसका रिज़ल्ट क्या होगा? इस तरह ये वर्कर्स उन वर्कर्स के मुकाबले चार गुना ज़्यादा लोड कर रहे थे, जिन्होंने इस तरीके से रेस्ट करके अपनी एनर्जी नहीं बचाई थी। सिर्फ़ तभी रेस्ट किया जब वो थक जाते थे। साइकेट्रिस्ट और मिस्टर टेलर का दिया गया सबक इससे ज़्यादा आसान नहीं हो सकता कि थकान महसूस करने से पहले आराम करिए और आपकी फ़िक्र कम हो जाएगी। ऑर्गेनाइज रहकर अपना काम इंजॉय कीजिए और स्ट्रेस से बचिए। आपकी नापसंद जॉब के अलावा ज़िंदगी में दुख के और भी बहुत बड़े रीजंस हैं। सक्सेसफुल होना अपनी जॉब को एंजॉय करने पर डिपेंड करता है। थॉमस एडिसन, जिन्होंने इंडस्ट्रियल अमेरिका को बदलने के लिए दिन में 18 घंटे काम किए, उनका कहना था कि मैंने अपनी ज़िंदगी में कभी काम नहीं किया, मेरा काम फन था। आपको वो काम नहीं करना चाहिए जिससे आप नफरत करते हैं या फिर थोड़ा सा भी नापसंद करते हैं। एक पल के लिए मान लीजिए कि आपके पेरेंट्स आपको फैमिली बिज़नेस ज्वाइन कराना चाहते हैं, जो आपको पसंद ही नहीं है। आपके पेरेंट्स की एडवाइस के बारे में आपको सोचना चाहिए, क्योंकि वो आपसे कहीं ज़्यादा एक्सपीरियंस्ड हैं। लेकिन आखिरी फैसला आपका होना चाहिए, आपको किस काम में खुशी मिलती है। फिल जॉनसन के फादर का लैंड्रोमेट्स का बिज़नेस था और उन्हें उम्मीद थी कि उनका बेटा उसमें काम करेगा और फिर उसे पूरी तरीके से संभाल लेगा, लेकिन फिल इंटरेस्टेड नहीं था। इसकी बजाय उसने मैकेनिक का काम करने का डिसीज़न लिया। फिल के फादर को उसके डिसीज़न से बड़ी हैरत हुई, लेकिन फिल को मशीनों के साथ काम करके बड़ा मज़ा आता था। इसी इंटरेस्ट ने उसे बोइंग कंपनी का प्रेसिडेंट बना दिया। मान लीजिए आपके पास पहले से ही कोई जॉब है, आप उसे कैसे इंजॉयबल और स्ट्रेस फ्री बना सकते हैं?
इसका एक रास्ता ऑर्गेनाइज होना है। इनकम्प्लीट कामों से भरा डेस्क आपकी फ़िक्र को बढ़ाता है। एग्ज़ाम्पल के तौर पर शिकागो के एक बिजनेसमैन की ही कहानी ले लीजिए। वो इतना नर्वस और फिक्रमंद थे कि उन्हें डॉक्टर की मदद लेनी पड़ी। उन्होंने नोटिस किया कि ट्रीटमेंट के दौरान जब कोई डॉक्टर के पास किसी छोटे काम के लिए आता तो डॉक्टर उसे टालने की बजाय फ़ौरन कंप्लीट कर दिया करते थे। बिजनेसमैन ने भी वही करना शुरू किया और छह हफ़्ते के अंदर वो ठीक हो गए। फ़िक्र करना आपकी फ़िज़िकल और मेंटल हेल्थ के लिए घातक हो सकता है। इसलिए आपको इससे निपटने का रास्ता ढूंढना चाहिए। एक आसान तरीका ये जानना है कि आप फिक्रमंद क्यों हैं। इससे निजात पाने के लिए कोई काम सोचिए और पीछे मुड़कर मत देखिए। दूसरों के बारे में फ़िक्र करने से बचने के लिए अपनी दरिया दिली के बदले शुक्रिया की उम्मीद मत रखिए। अपने दिल में शिकायत मत रखिए और ये समझने की कोशिश कीजिए कि जो लोग आपको क्रिटिसाइज करते हैं, वो आपकी कामयाबी को लेकर अनकंफर्टेबल हैं। क्या करें? अपनी चिंताओं पर कंट्रोल पाने के लिए स्टॉप लॉस ऑर्डर का इस्तेमाल कीजिए। अगली बार आपके साथ कुछ बुरा हो, जैसे कि दोस्त से झगड़ा तो स्टॉप लॉस ऑर्डर का इस्तेमाल कीजिए। कुछ वक्त उस बारे में सोचिए, अगर फिर भी आप उस प्रॉब्लम को सॉल्व नहीं कर पा रहे हैं तो ऐसे लोगों से और ऐसी चीज़ों से दूर हो जाइए। अब उनमें वक्त बर्बाद करने का कोई फ़ायदा नहीं है। सबसे बुरे हालात को एक्सेप्ट कीजिए और उन्हें इम्प्रूव करने की कोशिश कीजिए। जब आप किसी चीज़ के बारे में सोचते हैं तो सबसे बुरा क्या हो सकता है? कि सोचने के बजाय इसे सबसे ख़राब सिचुएशन के बारे में सोचिए, शायद वो इतनी भी ख़राब ना हो। इस सिचुएशन को एक्सेप्ट करने के बाद उसे इम्प्रूव करने की कोशिश कीजिए। थकान महसूस करने से पहले आराम कीजिए। अगली बार आप कोई काम करें तो थकान महसूस करने से पहले आराम करना याद रखिए। इससे आपकी प्रोडक्टिविटी बढ़ेगी और फ़िक्र कम हो जाएगी।